नमस्कार, Chunav Aaj Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं कुमार अभिषेक। आज हम बात करेंगे नजूल संपत्ति विधेयक पर बीजेपी के भीतर सरकार और, और संगठन के बीच हुए कंफ्यूजन की। आखिर क्यों ऐसा हुआ कि योगी सरकार को इस मुद्दे पर पीछे हटना पड़ा? क्या संगठन उसकी वजह है? क्या हाल के दिनों में पार्टी के भीतर जो मनभेद मतभेद पैदा हुए हैं, क्या उसकी वजह से ये हुआ है, या फिर सबने सामूहिक प्रयास करके एक बड़े मुद्दे को विपक्ष के हाथ में देने से बचा लिया है? जानते हैं अपने इस प्रोग्राम में। तो नजूल संपत्ति विधेयक अब ठंडे बस्ते में चला गया। फिलहाल उसे सेलेक्ट कमेटी को भेजा है विधान परिषद ने और दो महीने के बाद दोबारा से इस ये ये विधेयक विधान परिषद में आ सकता है जब अगला सत्र होगा। लेकिन माना यह जा रहा है कि अब ये विधेयक फिलहाल कुछ समय के लिए ठंडे बस्ते में गया है। अगर इसे कानून बनना होता, अगर इस विधेयक को पारित होना होता, तो फिर इसे रोका नहीं जाता, और उसकी वजह भी है। दरअसल योगी सरकार ने इसे विधानसभा से तो पास करा लिया था, लेकिन विधानसभा से पास कराने और विधान परिषद तक ले जाने के बीच में बहुत कुछ हो गया। पार्टी के कई बड़े नेता खुद खड़े हो गए और कई विधायक खड़े हो गए और उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि अगर ये विधेयक पास हो गया, अगर ये बिल पास हो गया, तो पहले से ही दबाव में, पहले से ही पिछड़ती हुई बीजेपी और मुश्किलों में हो जाएगी। कुछ नेताओं ने तो इसे ताबूत की आखिरी कील तक करार दे दिया आपसी बातचीत में। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath पर एक तरीके से दबाव बना, खास करके ऐसे चेहरों का जिन्होंने इस मुद्दे को उठाया था, और कहा जाता है कि उनके पास भी नजूल की काफी जमीनें हैं। यूं तो सिद्धार्थनाथ सिंह लगातार लीज एक्सटेंशन को लेकर अपनी बातें कह रहे थे और विधानसभा में पेश किए जाने के पहले ही उन्होंने कहा था कि लीज एक्सटेंशन का ऑप्शन होना चाहिए, यानी कि अगर कोई अपना लीज एक्सटेंड कराना चाहता है तो ये लोगों के पास होना चाहिए, जिसे सरकार ने मान भी लिया था सदन में। लेकिन पास होने के बाद शोर इतना मचा कि अब शहरों में, छोटे शहरों में, गांवों में जहां-जहां नजूल की जमीनें हैं, सब सरकार वापस ले लेगी।
और सरकार ने जो नियम बनाए उसमें डीएम्स को, जिले के डीएम को यह अधिकार भी था, यह अधिकार भी दिए जा रहे हैं इस बिल में कि अगर नजूल की ज़मीनों की मियाद पूरी हो चुकी है, यानी कि उनका लीज पूरा हो चुका है, तो सरकार इसे वापस ले लेगी। हालांकि कई ऐसे पॉइंट्स हैं जिसे एड्रेस किया जाना ज़रूरी है और शायद सरकार ने उस ओर सोचकर ही वो बिल लाया होगा, लेकिन अब ये मामला आउट ऑफ हैंड होता जा रहा था। खैर, हमने पहले ही आपको बताया है कि कैसे विधान परिषद में जाने के, ले जाने के पहले ही ये पूरा मामला सियासत के बीच में आ गया। सरकार के हाथ पांव फूल गए कि अगर ये बिल पास हो गया तो विपक्ष फिर इस मुद्दे को बड़ा मुद्दा बनाएगा, लैंड एक्विजिशन बिल जैसा कहीं यह मुद्दा ना बन जाए, क्योंकि लोगों की ज़मीनें, लोगों के, आ, के रिहाइश इससे जुड़ रहे थे। ऐसे में आनन फानन में जब कई विधायकों ने सवाल उठाए तो मुख्यमंत्री ने दोनों उप मुख्यमंत्रियों को बुलाया, प्रदेश अध्यक्ष को बुलाया, संसदीय कार्यमंत्री को बुलाया और तब ये कहा गया कि इसका कोई रास्ता निकाला जाना चाहिए। और तब केशव मौर्य ने पेश किया और इसी तरीके का रास्ता निकला कि केशव मौर्य इसे पेश करेंगे और भूपेंद्र चौधरी बाकायदा इसे सेलेक्ट कमेटी में भेजने की मांग करेंगे। यानी कि सरकार के भीतर चाहे वो मुख्यमंत्री Yogi Adityanath हों या इस वक्त उनके विरोध में खड़ा हुआ जो पार्टी के का भीतर का बड़ा खेमा है वो दिख रहा हो, कम से कम एक कोऑर्डिनेशन करके दोनों ने ये तो तय कर दिया कि इसे फिलहाल रोक लिया जाए। इस बात को भूपेंद्र चौधरी ने भी माना कि हाँ, उन्होंने इसे, इसे रुकवाया, मीटिंग हुई। और यही बात सिद्धार्थनाथ सिंह ने भी कही कि मुख्यमंत्री के पहल पर यह हुआ है और अब इसे रोक दिया गया है। पहले इन दोनों को आप सुन लीजिए जो इन दोनों ने बातें कही हैं, उसके बाद हम इसके प्रभाव पर भी चर्चा करेंगे।
जो बिल है वो लीज के ऊपर ही था कि प्रावधान ऐसे थे कि जिससे कि वो लीज खत्म हो जाती, तो उसी को मैंने एक्सटेंशन करा और मैंने आ, सरकार से बात करके अपने सीनियर्स से बात करी है और उसके बाद ये कहा, उन्होंने कहा कि आप बोलिएगा, जरूर बोलिए। तो ये तो एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस हुआ, तो इसमें विवाद कहीं नहीं है, शब्द विवाद नहीं हो सकता। उसके बाद और विधायक गए, उनके भी कुछ और थे, मेरा मसला किस एंगल पे था वो मैंने रख दिया, मैं कुछ और विधायक थे जिनका कुछ और मसला रहा होगा, उन लोग जब गए मुख्यमंत्री जी से मिलने, जो मेरी खबर है कि मिलने गए, तो मुख्यमंत्री जी ने उनकी भी बात समझी, जैसे हम लोग की मेरी समझी थी, प्रयागराज की समझी थी, वैसे और लोगों की समझी हुई। और जब उन्होंने समझा तो उन्होंने एक मीटिंग कॉल करी, मीटिंग में दोनों डिप्टी सीएम्स को बुलाया और वो खन्ना जी को बुलाया, सुरेश खन्ना जी को बुलाया, पार्टी के अध्यक्ष को भी बुलाया और फिर बैठ के चर्चा करी। ये कल विधानसभा की घटना है जहां पे उन्होंने बैठक करी और उसके बाद जब मुख्यमंत्री जी के माध्यम से ये निर्णय हुआ कि इसके पार्ट जब केशव जी जो हमारे विधान परिषद में लीडर हैं वो इसको पेश करेंगे तो पहले तो वो तो विरोध नहीं करा, तो जब उन्होंने पेश करा और उसके बाद चर्चा के साथ जब हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी कुछ कहेंगे तो उसकी बात मान ली जाएगी, तो उन्होंने कहा प्रवर समिति को भेजो, सेलेक्ट कमेटी को भेजो, वो भेज दिया गया।
और विधानसभा से पारित होकर ये बिल विधान परिषद में आया है तो कुछ लोगों की शंकाएँ थी इस बिल को लेकर, और इन बिल पर शंकाओं का सबका समाधान हो सके ये निर्णय है विधान परिषद का। और माननीय सभापति जी ने प्रवर समिति को इस बिल को प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है और ये एक सहमति से हुआ है, सब लोग इस पर सहमत हैं और एक स्वस्थ परंपरा है लोकतंत्र की, उस लोकतंत्र की परंपरा के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं।
आपको लगता है कि अब इस बिल में और चेंजेस होंगे और उसके बाद नए तरीके से?
नहीं, निश्चित रूप से जो भी सुझाव होंगे मान्य सदस्यों के, जो समिति मान्य अध्यक्ष बनाएँगे सदस्यों की, वो जो भी सुझाव होंगे उन्हें जोड़कर बिल का प्रारूप प्रस्तुत करेगी।
खैर, अब ये नजूल संपत्ति विधेयक फिलहाल रुक गया है, लेकिन अब इस पर सियासत गर्म हो रही है। कांग्रेस पार्टी और सपा तो पहले से ही मैदान में थी। माना यह जा रहा है कि सरकार के भीतर जिस तरीके का एक फैक्शनलिज्म है, यानी कि जिस तरीके का मुख्यमंत्री, दोनों उप मुख्यमंत्रियों और प्रदेश अध्यक्ष के बीच की एक जो तनातनी, एक मतभेद दिख रहा है, उसका असर इस बिल पर दिखाई दिया है। यह भी कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री के चाहने के बावजूद इस बिल को रोका गया है। हालाँकि मुख्यमंत्री की सहमति ली गई क्योंकि उन्हें लग रहा था कि यह मुद्दा काफी बड़ा हो जाएगा और इस मुद्दे पर पार्टी के भीतर ही सरकार की बड़ी किरकिरी हो सकती है, विधानसभा, विधानमंडल में हो सकती है और साथ-साथ नेताओं में भी इसे लेकर के एक बड़ा माहौल बन सकता है। ऐसे में मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने अपने कदम पीछे खींचे और इसको हरी झंडी दे दी कि इसे फिलहाल ठंडे बस्ते में डाला जाए। लेकिन क्या इसकी वजह यह है कि बड़े नेताओं की आपस में नहीं बन रही? ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि योगी सरकार का ये जो बिल आया था, ये जो विधेयक विधेयक आया था, इसकी जानकारी तो सबों को थी, लेकिन किसी ने वक्त पर इसे रोकने की कोशिश नहीं की। एक बार जब बिल पास हो गया तब लोगों ने दबाव बनाया और ऐसे में मुख्यमंत्री भी दबाव में इस मुद्दे पर आए। खैर, और उन्होंने अपने पांव खींचे। यह माना जा रहा है कि जिस तरीके से दिल्ली और उत्तर प्रदेश के बीच एक तलवार खींची हुई है, ये इसके पीछे की वजह है। अब हम आपको आगे ये बताने जा रहे हैं कि कैसे ये बीजेपी के गले की फांस बनने वाला था नुजूल संपत्ति विधेयक।
बीती रात जैसे ही विधान परिषद ने इसे रोका, देर रात अनुप्रिया पटेल का ट्वीट आया। एक्स पर उन्होंने लिखा कि उन अधिकारियों को दंडित किया जाना चाहिए जिन्होंने सरकार को गुमराह किया। उन्होंने लिखा, इस बिल को अविलंब वापस लिया जाना चाहिए। इसी लाइन पर ओम प्रकाश राजभर ने भी आज कन्नौज में बातें कही और उन्होंने इस बिल को वापस लेने की मांग की कि अब बिल को ही वापस लिया जाना चाहिए। और संजय निषाद ने भी यही बात कही और कहा कि इससे हजारों लोग बेघर हो जाएंगे। सरकार को शायद इस बात का अंदाजा नहीं था कि जमीन को छूने का नतीजा क्या हो सकता है सियासी तौर पर, उसमें भी तब जब इस वक्त चुनाव में हार के बाद सरकार बैकफुट पर है। योगी सरकार इस वक्त थोड़ी बैकफुट पर है और इस वजह से ही इन्हें ये फैसला वापस लेना पड़ा है। अनुप्रिया पटेल के इस एक्स पर लिखे पोस्ट को देखिए और उसके बाद इन दोनों सहयोगी दलों के बोल को सुनिए।
एक तरफ हमारी सरकार जिसके पास मकान नहीं है, जिसका आशियाना नहीं है, उसे एक बड़ा बड़े लोगों से टैक्स लेकर हम देश में किसी भी तरीके से उन्हें मकान आवास दे रहे हैं। कुछ लोग एक लंबे समय से हैं जो शहरों में हो चाहे गांव में हो, हम घरौंदी भी दे रहे हैं कि मालिकाना हक दे रहे हैं कि जहाँ घर बना लिया उसका हो गया है, हम उसके लिए घरौंदी दे रहे हैं। लेकिन ये पहले हमें नहीं समझ में आ रहा कि जो शहरों में बसे लोग हैं, अगर वो गंवार हैं, कागज नहीं बनवाए और सौ साल पचास साल से बसे हैं, अंग्रेजों मुगलों से उजाड़े हैं, मंगलों को मुगलों को मार कर भगाए हैं, उन्हें गला काट कर नदियों को फेंक कर इस देश को आज़ाद कराए हों और उन्हें क्रिमिनल कास्ट घोषित हुआ और देश की आज़ादी के बाद भी पाँच साल सोलह दिन गुलाम थे, आज भी वो ट्राइबल हैं, तो अपना कागज कैसे बनवा लेंगे? कैसे वो नदियों किनारे रहने वाले कहाँ से कागज लाएंगे जो शिक्षा से दूर हैं, कोसों दूर हैं।
तो आपने सुन लिया, लेकिन अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर नजूल की ये जमीन है क्या। तो नजूल की जमीन को अगर आसानी से समझना हो तो ये 100 साल पीछे जाना पड़ेगा, सवा सौ साल पीछे जाना पड़ेगा। तब जब अंग्रेजों का दौर था और अंग्रेजों ने शहर के बीचों बीच हजारों हेक्टेयर की जमीनें अपने नाम की, अपने लिए ली, अपनी रिहाइश के लिए ली, अपनी संस्थाएं बनाने के लिए ली, आ, अपने कामकाज के लिए उन्होंने ढेरों जमीनें ली। शहर के बीचों बीच ये जमीनें कभी भारतीयों की ही हुआ करती थी, लेकिन उसे अंग्रेजों ने ले लिया। अपने काम की जमीनें उन्होंने इस्तेमाल की और बाकी जमीनों को उन्होंने नुजूल कर दिया। जब देश आज़ाद हुआ तो बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानी, बहुत सारे ऐसे लोग जिनकी ज़मीनें पहले अंग्रेजों ने ली थी, उन्हें तब की सरकार ने यह कहा कि ये ज़मीनें वापस नहीं होंगी, ये ज़मीनें सरकार की ही रहेंगी, लेकिन तीस-तीस साल के आ, आपको आ, लीज पर ये ज़मीनें दी जाएंगी। कुछ ज़मीनें नब्बे साल और निन्यानवे साल की लीज पर भी दिए जाने लगे।
ज़्यादातर बड़े शहरों में अगर आप मिशनरियों के बड़े बड़ी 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 संस्थाओं को देख लें, सरकारी ज़मीनों पर बड़े बड़े बनी हुई संस्थाओं को देख लें, तो कहा जाता है कि ये सब नजूल की ज़मीनें थी। तो 90 साल होते होते अब बहुत सारे ज़मीनों के लीज खत्म होने लगे और ऐसे में ये सवाल उठा कि क्या इन्हें फ्री होल्ड किया जाए, यानी कि जिनके जिनके पास है इसके ओपन, उसे ओपन कर दिया जाए, या फिर लोगों को दोबारा से इसके लीज को बढ़ाया जाए। सिद्धार्थनाथ सिंह जैसे लोग मांग कर रहे हैं कि जो लीज चाहता है उसके लीज को बढ़ाया जाए, क्योंकि चार चार पांच पांच पीढ़ियां इन जमीनों पर रही बसी हुई हैं और रह रही हैं। सरकार को लगता है कि चार पांच पीढ़ियों के बाद जमीनें लोगों ने गलत तरीके से बेच दी, कई जगह पर माफियाओं ने कब्जा कर लिया, कई जगह ओनर कोई और है और वहां पर एक्टिविटी यानी कि बड़े-बड़े बिल्डिंग किसी और ने बना लिए, यानी कि बहुत गड़बड़ झाला है और इसलिए इसे वापस लिया जाना ज़रूरी है ताकि ये सरकारी ज़मीन हो जाए। लेकिन इसका दूसरा पहलू भी है और वो ये कि ऐसी नुजूल ज़मीनों पर बहुत सारे गरीब, जो मिडिल क्लास, अति मिडिल क्लास है, ऐसे लोग भी इस पर बसे हुए हैं और उनकी तादाद काफ़ी ज़्यादा है। कुछ नेताओं को ये डर है कि उनकी ज़मीनें छीन ली जाएंगी और जिन पर पीढ़ियों से उनका दावा है, लेकिन बहुत सारे पॉलिटिकल लोगों को ये खौफ होने लगा है कि इस पर बसे हुए जो आम आदमी हैं, जो आम जन हैं या फिर गरीब लोग हैं जो कई पीढ़ियों से बसे हुए हैं इन नजूल की ज़मीनों पर, उन्हें उजाड़ दिया जाएगा। डीएम के पास इतने अधिकार होंगे कि वो जब चाहे इन ज़मीनों को वापस ले लेंगे। हालांकि सरकार का कहना है कि सरकारी ज़मीनें वापस तो ले लेगी, लेकिन किसी को उजाड़ा नहीं जाएगा। खैर, ये बात की बातें हैं, लेकिन माना यही जा रहा है कि इस एक बार फिर ज़मीन विवाद एक बड़ा मुद्दा बन जाएगा और शायद यही वजह है कि बीजेपी के बड़े नेताओं ने, बीजेपी के संगठन ने कहीं ना कहीं इसने इसमें हस्तक्षेप किया है और सरकार को बैकफुट पर आना पड़ा है। तो Chunav Aaj Tak के लिए इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।